गुड मॉर्निंग आप सभी को हमारी प्यारे terrace garden से। आज इस वीडियो के अंदर हमने अपने घर पे जो मेज़ को उगाया है वो काफ़ी अच्छे से ग्रो हो चुका है और इसमें काफ़ी सारे जो है मेज़ आ चुके हैं। तो इसको आप घर पे किस तरीके से ग्रो कर सकते हैं, मैंने किस तरीके से इसको ग्रो किया है, कितने साइज़ का पॉट लिया है, सारा जानकारी इस वीडियो के अंदर कंप्लीट आपको देने वाले हैं। तो इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। तो सबसे पहले मैं आपको दिखाता हूँ कि हमने कितने सारे मेज़ के प्लांट को लगाए हैं और उसमें किस तरीके से मेज़ आ रहे हैं। यहाँ पे देख सकते हैं एक मेज़ यहाँ से आ चुका है, यहाँ पे देख सकते हैं अभी एक बन रहा है, इधर एक तैयार हो चुका है और इधर की तरफ जब हम जाएंगे तो और भी इस वाले मेज से भी अभी आ रहे हैं। इधर में कुछ और भी लगा करके रखा है जो कि कम्प्लीटली यहाँ से देख सकते हैं। एक यहाँ से मेज़ आ रहा है, एक यहाँ पे आपका है, फिर इधर से है, फिर अंदर की तरफ और भी है। तो इसको हमने किस तरीके से ग्रो बैग पे लगाया है वो आपको दिखाते हैं। इसको हमने इस तरीके से ग्रो बैग पे लगाया है जिसका कि साइज़ 18 इंच है। 18 इंच के ग्रो बैग में हमने 5 इस तरीके से मेज प्लांट को लगाया है। एक हमने और लगाया था जो कि यहाँ से हमने कल इसको हार्वेस्ट कर लिया है और इसमें से अभी आने वाला टाइम में यहाँ से एक जो और भी आ रहा है। और यहाँ पे हमने इस तरीके से फिर 18 इंच के प्लास्टिक ग्रो बैग में टोटल 4 इस तरीके से मेज को प्लांट को लगाए थे। तो हम लोग बात कर लेते हैं कि जो मेज लगाने का सही समय क्या है, इसको किस टाइम हम लोग लगा सकते हैं ताकि जो हमें ज़्यादा से ज़्यादा हार्वेस्टिंग ले सके। तो इसको लगाने का जो सही समय होता है वो अक्टूबर नवंबर के बीच में होता है। यदि आप अक्टूबर नवंबर के बीच में सीडलिंग कर देते हैं इसका, तो आने वाले टाइम में जनवरी फरवरी तक में आप इसका हार्वेस्टिंग ले सकते हैं। दो टाइम इसका जो है सीज़न होता है मेज़ लगाने का, एक तो बरसाती मेज़ होता है, दूसरा है इस तरीके से ठंडी वाली मेज़। तो वो डिपेंड करता है कि आपका सीड किस तरीके का है। तो दो टाइम परफेक्ट होता है इसको लगाने का। बरसात में भी आप इसको लगा सकते हैं या फिर आदर ठंडी में आप इसको लगा सकते हैं। तो हमने ठंडी वाली मेज़ को लगाया था। अब बात करें यदि आप इसको घर पे लगा रहे हैं तो कितने साइज़ के पॉट में आप इसको लगा सकते हैं और हमने किस तरीके के पॉट में लगाया है। यदि आप घर पे इस तरीके से मेज़ उगाना चाहते हैं तो उसके लिए जो परफेक्ट साइज़ का ग्रो बैग होता है वो होता है इस तरीके का 18 इंच का ग्रो बैग। तो 18 इंच के ग्रो बैग में आप 3 से 4 इस तरीके से लगा सकते हैं। 4 से ज़्यादा नहीं लगाइएगा क्योंकि हमने ट्राई किया था 5 लगा करके, तो 5 में जो है उसका उतना अच्छा प्रोडक्शन नहीं आया जितना 4 में मेरा देखने को मिल रहा है। तो आप इस तरीके से प्लास्टिक ग्रो बैग की मदद से लगा सकते हैं या फिर इस तरीके का जो बड़े से ग्रो बैग है उस पर लगा सकते हैं। अब हम लोग बात कर लेते हैं इसको लगाने के लिए सॉइल मिक्सचर क्या-क्या ज़रूरत पड़ता है। तो जब भी आप इस तरीके का सीडलिंग कर रहे हो, मेज का सीडलिंग कर रहे हैं, तो सीडलिंग के टाइम में ही आप इसमें डायरेक्ट जो है पॉट के अंदर इसके सीड को लगाएंगे और इसमें जो आपको फर्टिलाइजर जो यूज करना है 50% गार्डन सॉइल का और 50% सॉइल का मिक्सचर करके आपको इसका सॉइल का प्रिपरेशन करना है। अदर जब आपके प्लांट इस तरीके से फ्रूटिंग के टाइम आ जाए तो आप उसमें सरसों की खली या फिर सीवेड लिक्विड फर्टिलाइजर का यूज करें। यदि आपके पास ये दोनों नहीं है तो आप वर्मी कंपोस्ट का भी मदद ले सकते हैं। तो जब आपको इस तरीके से अपने प्लांट के अंदर फल देखना स्टार्ट हो जाए तो 2 से 3 बार अपने प्लांट को फर्टिलाइज ज़रूर करेंगे। तो आज ये एक छोटा सा मैंने वीडियो बनाया कि किस तरीके से आप घर पे अपना मेज उगा सकते हैं। आशा करते हैं कि वीडियो आपको काफ़ी पसंद आया होगा। अगर इस तरीके का वीडियो देखना आप पसंद करते हैं तो हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा।